हेलो गाइस, आज हम लोग पढ़ रहे हैं modern physics के बारे में, यानी कि आधुनिक भौतिकी। तो इससे रिलेटिव 70 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये वाला जो लेक्चर है हमारा सेवन्थ लेक्चर है। इससे पहले सिक्स्थ लेक्चर हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप इन वीडियोज़ को देख सकते हैं। ओके, तो ये modern physics है, ये होती क्या है और आखिर ये जो नॉर्मल फिजिक्स है उससे कैसे अलग है, आपको बहुत अच्छे से जानने को मिलेगा, आपको समझ में भी आएगा। ओके, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि ये परमाणु होता क्या है। आपको अच्छे से मालूम है कि जो परमाणु है वो हमारी केमिस्ट्री के टर्म्स से सबसे छोटी यूनिट है। और अगर हम लोग फिजिक्स के टर्म्स में बात करते हैं तो सबसे छोटी यूनिट फोटोन है, बायोलॉजी के टर्म्स में सबसे छोटी यूनिट कोशिका है। तो यहाँ पर ये परमाणु होता क्या है, देखिए जो परमाणु है ना, ये सूक्ष्मतम अविभाज्य कण है जो कि स्वतंत्र अवस्था में, फ्रीडम अवस्था में नहीं रह सकता है। लेकिन क्या करता है, ये जितने भी केमिकल रिएक्शन है ना उनमें भाग लेता है और उसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, एटम कहते हैं, परमाणु कहते हैं। देखिए लेकिन पहले क्या होता था, जो परमाणु है ना, परमाणु को एक अविभाज्य कण माना जाता था। लेकिन आज के समय में इतने प्रयोग हुए हैं, इतने एक्सपेरिमेंट हुए हैं, लेकिन इतने एक्सपेरिमेंट होने के बाद ये सिद्ध हो गया है आज के समय में कि जो परमाणु है ना वो विभाज्य है और परमाणु के अंदर बहुत सारे जो हैं वो कण पाए गए हैं, वो जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, मूल कण कहते हैं या मौलिक कण कहते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मूल कण और मौलिक कण क्या होते हैं। तो देखिए जो परमाणु के अंदर बहुत सारे जो सूक्ष्म कण पाए जाते हैं उन्हीं को ही मौलिक कण कहते हैं और हम लोग मूल कण कहते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमने जो परमाणु के बारे में पढ़ा है तो वो तो तीन ही चीज पढ़ी है, पहले तो इलेक्ट्रॉन, दूसरे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो परमाणु के क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं, या नहीं न्यूक्लियस के जो है वो चक्कर लगाते हैं, हमने यही चीज पढ़ा है। नहीं दादा, अब क्या हो गया है, अब जो फिजिक्स है वो काफी विकसित हो गई है, केमिस्ट्री काफी विकसित हो गई है। आज जो मॉडर्न में हम लोग आजू बाजू जो चीजें दिखते हैं वो काफी डेवलप है और हमने जो चीज पढ़ी है वो बिल्कुल बेसिक वाली पढ़ी है, जो शुरू में अगर बच्चा सीखता है ना उसके लिए पढ़ाई जाती है। इसलिए ये जो modern physics इसका नाम रखा गया क्योंकि ये एक मॉडर्न तरीके से जो आजू बाजू चीजें दिख रही हैं उनको हमको समझना है। तो यहाँ पर आपको ये देखना पड़ेगा आज के समय में वो परमाणु के अंदर कम से कम 30 से ऊपर जो है चीजें खोजी जा चुकी हैं, जिसमें आपने तीन का नाम तो सुना है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इसमें पॉजिट्रॉन भी होते हैं, न्यूट्रॉनों भी होते हैं, न्यूट्रॉनो पाई मेसॉन और आपके फोटॉन्स भी होते हैं। तो ये सारी चीज जो है आपके परमाणु के अंदर भी आती हैं और भी चीज होती हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखिए कुछ एग्जाम्पल जैसे मैं आपको देखूं, आज के समय में हम लोग परमाणु एनर्जी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। आपने न्यूक्लियर पावर प्लांट का नाम सुना होगा, तो वहां पर क्या करा जाता है, ये परमाणु के साथ ही तो छेड़छाड़ करके जो है हमारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करी जाती है और आज उसका कितना यूज है। आप भी आज भी अगर हम लोग देखेंगे कि हमारे पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है तो वो न्यूक्लियर पावर प्लांट से, थर्मल पावर प्लांट से ही होती है, ये आपको पता होना चाहिए। और आप देखते हैं आज के समय में लेजर हो गई, आपकी एलसीडी हो गई, एलईडी टीवी हो गई, इन सब में किसका यूज़ किया जाता है, इन पार्टिकल्स का यूज़ किया करा जाता है। और पहले जो आपकी टीवी हुआ करती थी, जो डब्बा वाली टीवी होती थी, उसमें किसका यूज़ करते थे, उनमें भी गैसों का, उनमें पार्टिकल का ही तो यूज़ करते थे। तो ये सब जो है आपके modern physics से आती है, मॉडर्न जो आपका पढ़ रहे हैं science उसके अंदर आती है। तो I hope आप ये अच्छे से अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि modern physics आखिर है क्या।
आज के समय में कितनी डेवलप हो गई हैं चीज़ें और कितनी चीज़ें खोजी जा चुकी हैं और कितनी उपयोगी है, उनके बारे में हम लोग physics के अंदर स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये लेक्चर कैसा लगा? ओके, अच्छा ही लगा होगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम लोग हमारा। ओके, पहला क्वेश्चन है हमारा कि जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन व दो इलेक्ट्रॉन हो, उसे, उस तत्व के द्रव्यमान की संख्या कितनी होती है? तो चार होती है। नाभिक का जो आकार है कितना होता है तो वो आपको याद रखना है, ten raise to the power minus fifteen होता है। पॉजिट्रॉन की खोज किसने करी थी? तो एंडरसन ने करी थी। हाइड्रोजन परमाणु में के जो न्यूक्लियस के प्रोटॉनों की संख्या कितनी होती है? एक होती है। और देखें हम लोग कि जो इलेक्ट्रॉनों की खोज किसने करी थी तो थॉम्सन ने करी थी। ये सारे खोज वाले हैं ना क्वेश्चन, ये, ये एक तरीके से कह लो कि फेवरेट क्वेश्चन देते हैं सारे एग्जामों के। ओके, किसी तत्व के परमाणु की संख्या नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कहलाती है, ठीक है। और बात करें कि सौर ऊर्जा मुख्य कारक है तो वो है नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया। और हाँ, जो सूर्य में होती है ना वो नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है वहाँ पर। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए हम लोग, नहीं न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, फ्यूजन नहीं होता है, फ्यूजन मतलब होता है विखंडन। ओके, तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग किस पर ऋणात्मक आवेश होता है, तो बीटा कण पे जो होता है वो ऋणात्मक आवेश होता है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए हम लोग की साइक्लोट्रॉन किससे त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो प्रोटॉन और अल्फा कणों से प्रयुक्त करने के लिए यूज किया जाता है। अब यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ रिवाइज होते हुए दिखेगी, जो हमने पहले कितने सारे फिजिक्स के लेक्चर देखे उसमें बहुत सारी आपने चीज़ें जो हैं ऑलरेडी पढ़ चुकी होंगी और वही चीज़ काफ़ी रिपीट होंगी, लेकिन उसका थोड़ा सा तरीका अलग होगा, पूछने का तरीका अलग आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर अल्फा कण जो है पर दो इकाई धन आवेश होता है, इसका द्रव्यमान लगभग बराबर होगा तो किसके, हीलियम के परमाणु के बराबर होगा। कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है, तो क्योंकि ये उत्सर्जित करता है तो क्या करता है, गामा किरणों को उत्सर्जित करता है। और कोबाल्ट जो है वो मुख्यतः कैंसर के उपचार के लिए भी यूज किया जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन वही है, परमाणु के नाभिक में होते हैं तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। न्यूट्रॉन की खोज किसने करी थी? जेम्स चैडविक ने करी थी। मैसोन की खोज किसने करी थी? हिडेकी युकावा ने करी थी। इंपॉर्टेंट है। लेजर लेजर बीम क्या है, सदा होती है, तो कैसे होती हैं, अपसारी बीम होती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग की ये प्रकाश किरण पुंज को जो अत्यंत दिशिक कहलाती हैं तो लेजर होती हैं वो। बात करें कि परमाणु के प्रोटॉन कहाँ रहते हैं तो नाभिक के भीतर होते हैं। इलेक्ट्रॉन वहन करते हैं तो वो यूनिट ऋणावेशित करते हैं। ओके, समस्थानिक जो परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है, समान होती है। समस्थानिक जो आइसोटोप होते हैं किस तत्व के, एक किसी तत्व के परमाणु जिनका क्या होता है, परमाणु भार भिन्न होता है, किंतु जो परमाणु क्रमांक होता है वो क्या होता है, समान होता है। किसी परमाणु नाभिक आइसोटोप वह नाभिक है जो कि प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है उसमें वही होती है, लेकिन परंतु जो न्यूट्रॉनों की संख्या है वो क्या होती है, भिन्न होती है। यहाँ पर आइसोटोप के बारे में मैं आइसोटोप, आइसोटा, आइसोबार और आइसोटोन, इन पे बहुत अच्छे से वीडियो लेक्चर बना चुका हूँ, अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लीजिएगा। ये सारे जो बता रहा हूँ ना, सारे इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन एक भी बार देखने को नहीं मिलेंगे। तो देखिए ऐसे तत्व, ऐसे दो तत्व जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न हो परंतु जिनकी द्रव्यमान संख्या क्या हो, समान हो, उसको क्या कहते हैं, समबारिक कहते हैं। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए कि नाभिक संलयन को ताप नाभिकीय अभिक्रिया भी क्यों कहते हैं? तो देखिए संलयन में जो है काफ़ी ऊष्मा पैदा होती है, इसके कारण जो है उसे ताप नाभिकीय अभिक्रिया कहते हैं।
रेडियो कार्बन डेटिंग किसकी उम्र ज्ञात करने के लिए यूज़ किया जाता है? तो जीवाश्म की उम्र ज्ञात करने के लिए यूज़ किया जाता है। भारतीय नाभिकीय अनुसंधान को प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है? तो डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा को जाता है। वो हमारे इधर के एक तरीके से कह लो कि physics के फादर भी कहा जाता है उनको। परमाणु रिएक्टर क्या है? तो वो एक आणविक भट्टी है। यहाँ पर एक चीज़ नोट करने की, परमाणु रिएक्टर क्या है? एक आणविक भट्टी है जिसमें जो यूरेनियम है 235 तथा जो प्लेटोनियम है दो सौ उनचालीस का ईंधन के रूप में यूज़ किया जाता है। जो हमारा पृथ्वी की आयु है निर्धारण करने के लिए किस विधि का उपयोग किया गया था? देखिए यूरेनियम विधि का यूज़ किया गया था। परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ होता है? तो नाभ, ताप नाभिकीय संलयन के प्रचालन में होता है। याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु बोर्ड परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ किया जाता है? वही क्वेश्चन रिपीट हो गया। रेडियो एक्टिविटी का मापन मापा जाता है तो वो गीगर मुलर काउंटर द्वारा मापा जाता है। Atomic minerals director directorate for exploration and research संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो हैदराबाद में उपस्थित है। बात करें नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है तो नियंत्रित विखंडन द्वारा होती है। डायोड में प्रयुक्त जो हाँ, धारा हो धारा को क्या कहते हैं? तो वो एक दिशा में प्रवाहित होने देती है। डायोड से धारा कितनी दिशा में बहती है? तो वो एक दिशा में बहती है। ओके, चलिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर आपको विद्युत चुंबकीय तरंगें दी गई हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाते हैं। जैसे कि बात करते हैं गामा किरणों के बारे में, तो ये इसके जो खोज करता था बेकुरल, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और इनकी जो वेवलेंथ रहती है वो कितनी रहती है? वो ten raise to the power fourteen से लेके आपकी ten raise to the power minus ten होती है। ओके, और यहाँ पर बात करें इनकी आवृत्ति परिसर या रेंज फ्रीक्वेंसी कितनी रहती है, इनकी ten raise to the power twenty से लेकर ten raise to the power eighteen तक रहती है। देखिए उपयोग क्या है इसका, जो है भेदन क्षमता अत्यधिक होती है और इसका जो उपयोग है नाभिकीय अभिक्रिया व कृत्रिम रेडियोधर्मिता में किया जाता है। और ये मनुष्य के लिए जो रहती है बहुत हानिकारक रहती है, जो गामा किरणें रहती हैं। एक्सरे किरणें के बारे में बात करें, और एक्सरे किरणें तो आपको जाने कानरेड रोंटजन ने इनकी आविष्कार करे थे, खोज करता थे। और ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इसका उपयोग कहाँ करा जाता है, चिकित्सा व औद्योगिक क्षेत्र में यूज़ किया जा सकता है। पराबैंगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट किरणें, तो हमारी जो ओजोन लेयर है उसमें इंपॉर्टेंट रोल रहता है इन पराबैंगनी किरणों को परावर्तित करने के लिए। ओके, तो इसकी जो खोज करी थी रिटर्न ने करी थी, ये देख लेना आप लोग। सिकाई करने में और जो प्रकाश विद्युत प्रभाव को उत्पन्न करने में और जो बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए जो है ये अल्ट्रावायलेट रेज का यूज़ किया जाता है। दृश्य तरंगे यानी कि जो विजिबल रेज रहती हैं, विजिबल रेज में वही आपके बिगड़ हो जाएंगे, बेजानी, हप्पी, नाला, बैगनी, जामुनी, लाल, हरा, नीला, पीला, है ना, सारे वो सात जो कलर है हमारे इंद्रधनुष के वो आ जाते हैं उसमें। देखिए ये देख लेना आप लोग। और इसको जो है हम लोग वस्तुएं जो रहती हैं दृष्टिगोचर रहती हैं, इनके कारण हम लोग जो है कलर्स को देख पाते हैं। अवरक्त किरणें, इंफ्रा रेडिएशन, जिसमें हरे आते हैं आपके, तो ये जो किरणें हैं ये ऊष्मीय विकिरण है, ये जिसमें जो है वस्तु पर आपतित होती हैं और उसका ताप क्या होता है बढ़ता जाता है। और इसका जो उपयोग है वो कुकर्स फोटोग्राफी करने में व रोगियों की सिकाई करने में जो यूज़ किया जाता है। टीवीओ में रिमोट कंट्रोल के लिए जो है इसका यूज़ किया जाता है। ओके, याद रखना है आप लोग को। इसके बाद जो लघु रेडियो शॉर्ट रेडियो वेव होती हैं, इसको जो खोज करी थी वो हेनरी हर्ट्ज ने करी थी। रेडियो व टेलीविज़न व रडार टेलीफोन में इसका उपयोग किया जाता है। लॉन्ग वे रेडियो वेव क्या है, इनकी मार्कोनी ने करी थी। ओके, और इसी के माध्यम से जो हमारा रेडियो है वो रेडियो टेलीफोन वर्क करता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन और देख लेते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि सिलिकॉन है तो देखिए वो क्या है, सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है। बात करें ट्रांजिस्टर की, ट्रांजिस्टर के जो संविरंचन में किस वस्तु का प्रयोग किया जाता है तो सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। किसी कंपनी में ट्रांजिस्टर रेडियो का आविष्कार किया था तो वो सोनी ने करा था ट्रांजिस्टर रेडियो का आविष्कार। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसने करी थी तो हेनरिच हर्ट्ज ने करी थी। एक्सरे एक्सरे जो है किरणें की खोज किसने करी थी वो विलियम रो, रो, रोंजन ने करी थी, याद रखना है आपको। एक्सरे रोंटजन लिखा है, ठीक है, वो रोंजन गलत लिख गया वहाँ पे। रडार के आविष्कार का श्रेय किस वैज्ञानिक को जाता है तो वो रॉबर्ट वाटसन वाट को जाता है। एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप किसकी बनी होती है तो सिलिकॉन की बनी होती है। जो ऑटो हॉर्न में अणुबम की खोज किस सिद्धांत पर आधार आधार पर की है तो वो यूरेनियम विखंडन के आधार पर करी है। तो लेजर एक युक्ति है जिसका द्वारा जो उत्पन्न किया जा सकता है तो वर्ण विक्षेपित विकिरण को उत्पन्न किया जा सकता है। ओके, दूरदर्शन का आविष्कार किसने करा था तो वो जे एल वेड ने करा था। विद्युत उत्पन्न में कौन कौन सी धातुओं का उपयोग किया जाता है, यूरेनियम धातु का उपयोग किया जाता है। तारे अपनी ऊर्जा के प्रकार को प्राप्त करते हैं, किस प्रकार प्राप्त करते हैं तो नाभिकीय संलयन द्वारा जो है उसको प्राप्त करते हैं। जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो क्या होता है तो देखिए तो जो दृश्य तुरंत प्रारंभ हो जाते हैं, लेकिन जो ध्वनि है वो बाद में सुनाई देती है। क्यों? क्योंकि देखिए ध्वनि के जो प्रकाश की अपेक्षा क्या होता है, वेग कम होता है, वेग से चलती है। जो प्रकाश की लाइट, प्रकाश का जो वेग रहता है ना, ध्वनि की अपेक्षा ज़्यादा रहता है, इसके कारण जो है हमको ध्वनि बाद में सुनाई देती है। ऐसे ही बादल कड़कने में जब बिजली कड़कती है तो बिजली हमको तुरंत दिख जाती है, लेकिन जो उसकी वेव या साउंड है उसको लेट आता है हमारे पास। बात करें ध्वनि तापमान पैदा करने के लिए किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है तो अतिचालकता का प्रयोग किया जाता है। सितारों में अक्षय ऊर्जा का स्रोत क्या है तो वो हाइड्रोजन और वो हीलियम का परिवर्तन है, हाइड्रोजन का जो है हीलियम में परिवर्तन है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग की जाती है तो जर्मेनियम। सरकार, सरकार ने झावा या जला कोयला के निर्यात में प्रतिबंध लगा दिया। क्यों लगा दिया? क्योंकि देखिए इसमें जो है जर्मेनियम प्राप्त होता है जो कि अर्धचालक बनने का काम करता है, काम में आता है। ओके, अर्धचालक बनाने के काम आता है। देखिए एक टीवी सेट को चलाने के लिए कि, किसको टीवी रिमोट नियंत्रण इकाई द्वारा प्रयोग किया जाता है तो सूक्ष्म तरंगों को किया जाता है। दूरदर्शन के संकेत के निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते हैं, क्यों? क्योंकि देखिए पृथ्वी की सतह का वक्र कार्य है उसके आधार पर। ओके, और बात करें हम लोग कि रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है तो जहाज में जो वायुयान है, वायुयान आदि द्वारा जो नीचे के मार्ग है उनको ढूँढने के लिए, नीचे या जो सामान पड़े हुए हैं ना समुद्र में, उनको खोज करने के लिए सोनार का यूज़ किया जाता है। आपको मालूम है सोनार जो एक इक्विपमेंट है। देखते हैं हम लोग त्रिविमीय चित्र यानी कि जो थ्री डायमेंशन हमारा चित्र है उसको किसके द्वारा देखा जा लिया जाता है तो हेलोग्राफी के द्वारा लिया जाता है। लेज़र बीम का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है तो गुर्दे की चिकित्सा में किया जाता है। और लेज़र अथवा किसी किसी संसंक्त प्रकाश स्रोत से निकलने निकली दो प्रकाश किरणें के जो व्यतिकरण से त्रिविमीय प्रतिबिंब बनाने से संबंध समृद्धि कहलाती है तो वो होलोग्राफी कहलाती है। लेज़र किरणें होती हैं तो केवल एक रंग की होती हैं और जो सर्वप्रथम लेज़र की खोज करी थी वो करी थी थियोडोर मैमन ने। तो याद रखना इनका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। एक भारी नाभिक की दो हल्के नाभिकों में टूटने की क्रिया क्या कहलाती है? वो नाभिक के विखंडन कहलाती है। हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? वो ड्यूटेरियम के नाभिक संलयन को अनियंत्रित अभिक्रिया है। ओके, सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर किसने बनाया था? किसने बनाया था? तो फर्मी ने बनाया था। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है तो नाभिक के विखंडन पर आधारित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। और जो सूर्य हाइड्रोजन बम का सिद्धांत किस पर आधारित है? नाभिक संलयन पर। कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है तो किसकी उम्र निर्धारित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है? तो फॉसिल की। ओके, बात करें भारत में प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र तारा तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है। परमाणु बम किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो यूरेनियम और प्लूटोनियम का यूज़ किया जाता है। प्रथम परमाणु बम कब व किसने बनाया था? तो रॉबर्ट ओपन ने हर्मी ने 1945 में बनाया था। बात करें भारत में अणु बम का विकास व प्रथम परीक्षण किसके मुख्य सूत्रधार थे? वो थे राजा रमन्ना। सर्वधर्म समृद्ध यूरेनियम क्या है? तो देखिए प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें जो यूरेनियम है समस्थानिक का घटक है या अंश है और कृत्रिम रूप से जो है इसको बढ़ाया जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि प्रथम भारतीय नाभिकीय भट्टी का क्या नाम था? तो अप्सरा नाम था, जिसको आ, वो आपकी उन्नीस सौ छप्पन से कार्यरत है। भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण कब हुआ था और कहाँ किया गया था? तो पोखरण में किया गया था, राजस्थान में है, जो कि 18 मई 1974 को। परमाणु रिएक्टर क्या है? तो देखिए एक प्रकार की भट्टी है जिसमें रेडियोधर्मी समस्थानिकों का क्या करा जाता है, विखंडन करके ऊर्जा प्राप्त करी जाती है। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन क्या कौन सा? थोरियम है। यूरेनियम थोरियम से सबसे कौन सा अधिक, कौन सा तत्व अधिक ऊर्जा क्षम है? तो थोरियम है। बात करें हम लोग कृत्रिम उपग्रहों की विद्युत ऊर्जा का जो अच्छे है, ऊर्जा अच्छे का स्रोत क्या है? तो देखिए सौर सेल, सौर सेल जो है सिलिकॉन की बनी होती है और जो कि एक अर्धचालक पदार्थ का होता है। ओके, जो सोलर सेल रहती है जिसके कारण हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। कलपक्कम तमिलनाडु तमिलनाडु स्थित परमाणु ऊर्जा संस्थान का क्या नाम है? तो Indira Gandhi centre for atomic research है उसका नाम। कलपक्कम के जो फास्ट ब्रीडर है, खास ब्रीडर रिएक्टर में जो शीतलक के रूप में प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? तो गलित सोडियम का यूज़ किया जाता है। बात करें अगले क्वेश्चन के बारे में कि एक ब्रीडर रिएक्टर वह है जो कि पदार्थ वह उससे अधिक उत्पन्न करता है जितना कि उसमें प्रयुक्त करता है। ओके, नाभिकीय रिएक्टर भारी जल जो डी टू ओ है, डी टू ओ जो भारी जल का फॉर्मूला है, इसका प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो मंदक के रूप में यूज़ किया जाता है। बात करें नाभिकीय ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्ष है? तो देखिए सापेक्षिक का जो है सामान्य सिद्धांत इसका संबंध है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक प्रकाश विद्युत सेल परिवर्तित परिवर्तित करता है तो वो प्रकाश ऊर्जा की विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। बेरियम एक उपयुक्त रूप में रोगियों के रोगियों के पेट की एक्सरे किरण परीक्षण से पूर्व खिलाया जाता है। तो क्यों खिलाया जाता है? देखिए क्योंकि बेरियम जो है एक्स किरणों का जो है एक अच्छा अवशोषक होता है। इससे जो चित्र में जो पेट का पेट को अन्य क्षेत्रों पेट को अन्य क्षेत्रों की तुलना में यह स्पष्ट देखने में सहायता मिलती है। कुलिज नलिका का प्रयोग क्यों उत्पन्न करने, क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो एक्स किरणों को उत्पन्न करने के लिए कुलिज नलिका का उपयोग किया जाता है। चर्म रोगों के उपचार के लिए प्रयोग में की जाने वाली रेडियो आइसोटोप कौन सा है? तो वो रेडियो फास्फोरस है। अतिचालक किस तापमान पर अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो जाती है तो जिसमें लाखों रुपए की बचत होती है तो सामान्य ताप पर, ओके। तो फाइनली इतने ही क्वेश्चन थे और आज जो हमारा लेक्चर था ये हमारे फिजिक्स का आखिरी लेक्चर था, कंप्यूटर और जो हमारा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी है, इसका जो मैं आपको पीडीएफ जो है telegram में प्रोवाइड करवा दूंगा। और विविध में देखिए बहुत सारे ऐसे टॉपिक आते हैं जिसको हम लोग अलग-अलग से भी कवर करेंगे और ऑलरेडी कंप्यूटर और अंतरिक्ष को भी हम लोग अलग-अलग टॉपिक करेंगे क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर की मास्टर वीडियो बना चुका हूँ, उसको मैंने अच्छे से कवर करा है, आप वो भी देख लीजिएगा। आप telegram ग्रुप से जुड़े रहिए, वहाँ पर आपको अच्छी अपडेट मिलती जाएगी, सारी पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, हमारा जो है फिजिक्स का लेक्चर भी खत्म हो गया, बायोलॉजी का ऑलरेडी खत्म हो चुका है, अब जो है हमारा केमिस्ट्री का भी जल्दी खत्म हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।